Hello friends, आज हम फिर आए हैं एक नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक है Anthropometric measurement, शारीरिक माप। ठीक है, आज हम जानेंगे कि Anthropometric measurement कैसे लिया जाता है और ये वाकई में होता क्या है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि Anthropometric measurement क्या होता है और ये कैसे लिया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले Anthropometric measurement का इंट्रोडक्शन देखते हैं। ठीक है, शिशु का जन्म होने पर उसका वजन लिया जाता है। शिशु जब जन्म लेता है तो उसका वजन लिया जाता है। 6.5 पौंड का बच्चा सामान्य वजन वाला माना जाता है। 6.5 पौंड का बच्चा सामान्य वजन वाला माना जाता है। सामान्य से कम वजन वाला बच्चा अंडरवेट तथा अधिक वजन वाला बच्चा ओवरवेट के अंतर्गत आता है। अर्थात बच्चे का विकास सही दिशा में सही ढंग से हो रहा है या नहीं, यह इस बात का संकेत है कि वह सामान्य विकास प्राप्त कर रहा है या नहीं। विकास की गति तभी सामान्य होती है जब शरीर को उचित पोषण प्राप्त होता है। ठीक है, ठीक है, इनमें से मुख्य माप निम्नलिखित हैं। Anthropometric measurement की कुछ विधियां हैं जिनको हम देखेंगे। Methods of anthropometric measurement, ये कुछ Anthropometric measurement की विधियां हैं। ठीक है, जिनके द्वारा हम Anthropometric measurement लेते हैं। जैसे पहला है शरीर का वजन, शरीर की लंबाई, शरीर के अनुसार वजन अर्थात हाइट अकॉर्डिंग टू वेट, बाँह का घेरा, सिर की परिधि, छाती की परिधि, त्वचा के नीचे जमा वसा की मात्रा को मापना, ये सब Anthropometric measurement के अंतर्गत आता है। इनके द्वारा ही, इन विधियों के द्वारा ही Anthropometric measurement लिया जाता है। ठीक है, तो Anthropometric measurement लेते समय, ठीक है, शरीर के इन मापों को लेते समय अर्थात Anthropometric measurement लेते समय हमें कुछ विशेष बातों का ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, जैसे उम्र का सही आकलन। तो उम्र का सही आकलन क्यों होना चाहिए? क्योंकि क्योंकि उम्र के बढ़ने के साथ साथ शरीर के वजन, लंबाई, शरीर के क्षेत्रफल में अंतर आता है, इनकी वृद्धि दर होती है। ठीक है, यदि उम्र की सही जानकारी नहीं होगी तो पोषण स्तर जानने में यह विधि सहायक नहीं हो पाएगी, इसलिए हमें उम्र का सही आकलन होना आवश्यक होता है। ठीक है, दूसरा है शरीर माप के तुलना हेतु, शरीर माप के तुलना हेतु सही तथा सामान्य स्तर का होना। ठीक है, अब ये सामान्य स्तर का क्यों होना? क्योंकि कोई भी चीज़ सही है या नहीं यह हम तभी जान सकते हैं जब हमारे पास उसकी तुलना हेतु सही तथा उपयुक्त मानदंड हो, जिससे हम तुलना कर कमी जान सकें। ठीक है, इसलिए हमें शरीर माप के तुलना हेतु सही तथा सामान्य स्तर का होना आवश्यक होता है या इसके बारे में जानकारी लेना आवश्यक होता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि शरीर का वजन कैसे लिया जाता है। तो N C H S N C H S एक ऐसी संस्था है जो Anthropometric measurement के प्रत्येक विधियों के लिए एक स्टैंडर्ड, एक लेवल निर्धारित किया है, ठीक है, एक स्तर निर्धारित किया है। जैसे N C S H national centre for health statistics द्वारा पोषण स्तर पोषण स्तर मूल्यांकन हेतु सामान्य स्तर निर्धारित किया गया है। इसके द्वारा एक वर्ष के बालक का सामान्य वजन 10.2 केजी तथा बालिका का वजन 9.5 केजी होता है, ठीक है। इससे इस सामान्य वजन से अर्थात 10.2 केजी से कम वजन वाला बच्चा कुपोषण तथा अधिक वजन वाला बच्चा अतिपोषण के अंतर्गत आता है, ठीक है। एन सी एच एस द्वारा सामान्य से कम वजन वाले बच्चे कुपोषित बालकों की श्रेणी में आएंगे, ठीक है। तराजू, शेल्टर, स्केल, साधारण वजन वजन लेने की मशीन आदि ये सब कुछ वजन मापी यंत्र हैं जिनके द्वारा वजन लिया जाता है, ठीक है। तो चलिए, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप कि यहाँ पे शिशु का वजन लिया जा रहा है, ठीक है। सामान्यतः शिशु को लिटाकर, सीधा लिटाकर वजन लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि शिशु का वजन कैसे लिया जा रहा है, ठीक है। अब शरीर की लंबाई, ठीक है, तो शरीर की लंबाई कैसे ली जाती है? तो पोषण स्तर ज्ञात करने के लिए, ठीक है, न्यूट्रिशनल लेवल ज्ञात करने के लिए यह एक विश्वसनीय माप है, क्योंकि कुल लंबाई में वृद्धि हुई समुचित पोषण स्तर की ओर इंगित करता है, ठीक है। एन सी एच एस द्वारा, ठीक है, एक वर्ष के सामान्य स्वस्थ बालक की लंबाई से सेवेंटी सिक्स पॉइंट वन सेंटीमीटर होती है, ठीक है। लंबाई मापने के लिए सही स्केल का प्रयोग करना आवश्यक होता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बच्चे का माप लिया जा रहा है लिटाकर। ये माप लेने की विधि है, बच्चे को हमेशा लिटाकर ही माप लिया जाता है, ठीक है। तो चलिए लंबाई के अनुसार वजन, अब लंबाई के अनुसार वजन कैसे देखेंगे? तो पोषण स्तर ज्ञात करने के लिए, ठीक है, यह एक, यह भी एक विश्वसनीय माप है, क्योंकि लंबाई के अनुसार वजन क्योंकि लंबाई के अनुसार वजन न हो तो बालक स्वस्थ श्रेणी में नहीं आते। ऐसे बालकों को उत्तम पोषण की आवश्यकता होती है, ठीक है। एन सी एच एस द्वारा एक वर्ष के सामान्य बालक की लंबाई, सामान्य बालक की लंबाई seventy six point one centimetre, ठीक है, तथा वजन टेन पॉइंट टू के जी, हाँ ten point two K G N C H S के द्वारा होना चाहिए, ठीक है। अगर इसमें थोड़ा सा भी डिसबैलेंस होता है तो वह बच्चा कुपोषित मान लिया जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। बाँह का घेरा व्यक्तिगत रूप से, व्यक्तिगत रूप से समुदाय, व्यक्तिगत रूप से समुदाय विशेष के पोषण स्तर को जानने के लिए, समुदाय विशेष के पोषण स्तर को व्यक्तिगत रूप से जानने के लिए यह एक उपयोगी तरीका है, ठीक है। क्योंकि हम जानते हैं कि इस भाग में हड्डी, वसा तथा मांसपेशियां हैं। इनमें से वसा जो वसीय ऊतकों के रूप में है तथा मांसपेशी पर शरीर के अतिरिक्त प्रोटीन तथा शक्ति के संचयन स्थल हैं। यदि कोई भी व्यक्ति अपने भोजन में इन तत्वों को सही मात्रा में नहीं लेता है तो बाँह का घेरा कम हो जाता है, जो प्रोटीन कुपोषण का लक्षण होता है, ठीक है। एन सी एच एस के द्वारा, N C S H S के द्वारा एक से पाँच वर्ष तक के बच्चे के बाँह का घेरा फिफ्टीन से लेकर सिक्सटीन सी एम तक अर्थात सेंटीमीटर मीटर तक माना जाता है या होता है, ठीक है। इससे कम घेरे वाले बच्चे को कुपोषण की श्रेणी में रखा जाता है और अधिक घेरे वाले बच्चे को अतिपोषण की श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, ये बाँह की परिधि का घेरा मापा जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे सिर की परिधि का माप कैसे लेते हैं। बच्चा जब जन्म लेता है तो उसकी खोपड़ी का क्षेत्रफल शरीर के अन्य भागों के क्षेत्रफल से अधिक होता है, ठीक है। खोपड़ी की परिधि का संबंध मुख्यतः मस्तिष्क के माप से होता है। खोपड़ी के परिधि का संबंध किससे होता है? तो मुख्यतः मस्तिष्क के माप से होता है। मस्तिष्क का माप प्रत्येक व्यक्ति के पोषण स्तर से प्रभावित होता है। यदि बच्चे में प्रोटीन कुपोषण है, यदि बच्चे में प्रोटीन कुपोषण है तो उस, उसका प्रभाव खोपड़ी की परिधि पर पड़ता है। साधारण टेप से खोपड़ी की परिधि की माप की जा, की जाती है, ठीक है। साधारण टेप से खोपड़ी के परिधि का माप लिया जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये खोपड़ी की परिधि, ठीक है, का माप लिया जा रहा है। अब देखेंगे छाती की परिधि, ठीक है। इस उम्र के बच्चे की खोपड़ी तथा छाती की परिधि करीब करीब बराबर होती है। इसके बाद छाती की परिधि में विकास तीव्र गति से होता है तथा खोपड़ी की परिधि में गति धीमी गति से विकास होता है। बच्चे की छाती की परिधि का माप साधारण टेप से लिया जाता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे मेजरमेंट लिया जा रहा है। अब त्वचा के नीचे जमा वसा की मात्रा ज्ञात करना। पोषण स्तर ज्ञात करने के लिए यह भी एक उत्तम माप है। साधारणतः मोटापे का कारण त्वचा के नीचे जमा वसा की मात्रा होती है। यदि लगातार लगातार अधिक कैलोरी ली जाए तो वजन बढ़ता है तथा वसा की मात्रा भी बढ़ती है, मोटापा भी बढ़ता है। इसके विपरीत आवश्यकता से कम कैलोरी ली जाए, ली जाती है तो वजन घटता है, मोटापा घटता है, क्योंकि शरीर में जमा वसा ऊर्जा देने का काम करता है। जो काम, जो यह, जो काम होती जाती है, सॉरी ये कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि मोटा, हाँ, तो वजन घटता है तो मोटापा भी घटता है, ठीक है, क्योंकि शरीर में जमा वसा ऊर्जा देने का काम करता है, ठीक है। और जैसे ही ये ऊर्जा घटता है तो हमें भी, तो यह कुपोषण का लक्षण अर्थात उस व्यक्ति का पोषण स्तर आदर्श नहीं माना जाता है, ये कुपोषण का लक्षण मान लिया जाता है, ठीक है। स्किन फोल्ड कैलिपर्स द्वारा वसा की मात्रा को मापा जाता है, ठीक है। त्वचा के नीचे जो वसा जमा रहता है उसको, उसका मापन स्किन फोल्ड कैलिपर्स मापनी द्वारा मापा जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपका स्किन फोल्ड कैलिपर्स है, ठीक है। इसके द्वारा वचा, वसा के नीचे, स्किन के नीचे जमे वसा की मात्रा को मापा जाता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरीके से इसको मापा जा रहा है। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। Thank you.